नमस्ते बच्चों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस YouTube channel A M I smpurn gyan पे। और आज हम आप लोगों के बीच लेके आए हैं द पीकॉक यानी मोर। मोर के ऊपर ये एक एसे है। तो आज के इस वीडियो क्लास में हम लोग देखेंगे कि मोर के ऊपर जो ये एसे है, इसमें इंग्लिश के जो सेंटेंसेस हैं, इसका किस तरह से हिंदी मीनिंग निकाला जाता है। और आप हमारे द्वारा जब हम इसको उच्चारण करेंगे, पढ़ेंगे, तो आप इसके उच्चारण को भी ध्यान से सुनेंगे और उस तरह से बोलने का प्रयास करेंगे, तो धीरे-धीरे आप बोलना भी सीख जाएंगे और किस तरह से हिंदी मतलब निकलता है ये भी आप देख पाएंगे। तो the peacock is our national bird, क्या है ये? मोर है हमारा राष्ट्रीय पक्षी। मतलब क्या है कि मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। It is a colourful bird, मतलब इट का मतलब यहाँ पे यह, और इस इज का मतलब अब हो गया होता और है एक रंग बिरंगा, रंग बिरंगा और पक्षी, मतलब यह एक रंग बिरंगा पक्षी होता है। इट लुक्स वेरी ब्यूटीफुल, मतलब यह दिखता है बहुत सुंदर, मतलब यह बहुत सुंदर दिखता है। It is about two feet in height, मतलब यह होता है, अबाउट का मतलब हो गया लगभग, दो फीट, इन का मतलब हो गया में, और हाइट मतलब ऊंचाई, मतलब क्या हो गया कि यह लगभग दो फीट ऊंचाई में होता है। It has two beautiful eyes, अब देखिए यहाँ पे इट का मतलब करेंगे इसे, और हैज का मतलब हो जाएगा होता है दो सुंदर आंखें, इसे दो सुंदर आंखें होता है। It has two thin legs, मतलब अब यहां पे करेंगे इसके होता है दो पतले पैर, मतलब इसके दो पतले पैर होता है, होते हैं। इस तरह से आप इसका मतलब निकालेंगे। इट्स लेग हैव क्लॉज, इसके पैरों में होता है, इसका मतलब होता है पंजा, तो क्या हो गया पंजे, मतलब इसके पैरों में पंजे होते हैं। इट हैज अ टेल, इसे होता है एक पूंछ, इसे एक पूंछ होता है। फुल ऑफ कलरफुल फीदर्स मतलब भरा हुआ रंग बिरंगा पंखों, और इस ऑफ का मतलब हो गया से, मतलब क्या हो गया कि it has a tail full of colourful feathers, मतलब इसे एक पूंछ होता है भरा हुआ रंग बिरंगे पंखों से। It has a beautiful neck मतलब इसे होता है एक रंग बिरंगा गर्दन, मतलब इसके गर्दन रंग बिरंगे होते हैं। Its whole body is covered with multi coloured feathers. Its मतलब इसके पूरे शरीर में होता है ढका हुआ, विद का मतलब शे, मल्टी मतलब कई, और ये हो गया रंग बिरंगे, रंग बिरंगे पंख हैं या पंखों, पंखों मतलब इसका पूरा शरीर रंग बिरंगे पंखों से, कई रंग बिरंगे पंखों से ढका हुआ होता है। Its feather and wings are of green मतलब इसके पंख और डेना होता है, ऑफ का मतलब का, ग्रीन का मतलब हरा, ब्लू का मतलब हो गया नीला, एंड का मतलब हो गया और, गोल्डन का मतलब हो गया सुनहरा, कलर मतलब रंग या कलर्स है तो रंगों, मतलब इसका पंख हरा, नीला और सुनहरा रंगों का होता है। पंख और डेना हरा, नीला और सुनहरा रंगों का होता है। ही पीकॉक मतलब पुरुष मोर, हैज मतलब को होता है, अ मतलब एक, क्रॉन मतलब ताज या फिर इसको मुकुट भी बोल सकते हैं, मुकुट, ताज या मुकुट दोनों में से किसी एक को बोलेंगे। पर मतलब ऊपर, इट्स हेड मतलब इसके सर, मतलब पुरुष मोर के सर पर, इसके सर पर होता है एक ताज या एक मुकुट।
व्हेन का मतलब जब हो गया, तो व्हेन इट डांस मतलब जब यह नाचता है, इट लुक्स मतलब यह दिखता है या यह लगता है बहुत सुंदर। पीकॉक ईट्स मतलब खाता है, वाइट मतलब सफेद और चींटी, चींटी खाता है, और वार्म्स मतलब कीड़े और इंसेक्ट्स मतलब छोटे छोटे जीव, छोटे जीव मतलब यह वाइट चींटी और कीड़े और छोटे छोटे जीव खाता है। इट किल्स मतलब यह मारता है और खाता है स्नैक्स मतलब सांप, इवन मतलब तक, मतलब यह सांप तक खाता है, यह मारता है और सांप तक खाता है। It also eats rice and gram मतलब यह चाव-, चावल और ग्राम पाउडर मतलब सत्तू भी खाता है। द पीकॉक जनरली लिव्स मतलब सामान्यतया या साधारणतया रहता है इन फॉरेस्ट मतलब जंगलों में। इट लाइक्स मतलब यह पसंद करता है टू लीव मतलब रहना इन फ्लॉक मतलब झुंड में, फ्लॉक का मतलब होता है झुंड, झुंड में रहना पसंद करता है। दो, अब देखिए फिर भी, इस दो का मतलब हो गया फिर भी, इट हैज विंग्स मतलब इसे पंख होते हैं फिर भी, लेकिन but it can't fly much मतलब यह ज्यादा नहीं उड़ सकता है। इस तरह से ये वीडियो क्लास यहाँ पे दी एंड होता है। मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को वॉच करते हुए यहाँ तक आ गए होंगे। चैनल पे पहली बार हूँ तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो क्लास अच्छा लगा हो तो लाइक करना नहीं भूलें और कमेंट्स करके अपने विचारों को जरूर व्यक्त करें। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में।